Ayodhya में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का अगला संगम होने जा रहा है। जी हां, बुधवार यानी कि 15 दिसंबर और आज सुबह लगभग 11 बजे BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ BJP शासित राज्यों के 11 मुख्यमंत्री और दो उप मुख्यमंत्री रामलला के दर्शन करने पहुंचेंगे। इनमें शामिल आठ राज्यों के मुखिया अपने परिवार के साथ पहुंचेंगे। आपको बता दें कि Ram Mandir पर फैसले के बाद जेपी नड्डा और सभी मुख्यमंत्रियों की ये पहली Ayodhya यात्रा है। काशी से Ayodhya पहुंचने के बीच जगह जगह मार्गों का डायवर्जन किया गया है, जिससे सुविधाजनक तरीके से ये सभी काशी से Ayodhya पहुंच सके। वहीं वीवीआईपी के मूवमेंट के चलते Ayodhya प्रशासन की तरफ से जो है तैयारी कर दी गई है और जिन मुख्यमंत्रियों के साथ उनका परिवार भी पहुंच रहा है, उनके साथ एक अतिरिक्त महिला अफसर भी प्रशासन ने व्यवस्था उसकी की है। ऐसे में भोले के धाम से श्री राम की नगरी Ayodhya में असम, हर-, हरियाणा, गुजरात के मुख्यमंत्री पहुंचेंगे, तो वहीं अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, मणिपुर, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, गोवा, कर्नाटक और Uttarakhand के मुख्यमंत्री अपने परिवार के साथ पहुंच रहे हैं। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश और बिहार के उप मुख्यमंत्री भी Ayodhya पहुंचेंगे। सभी BJP के बड़े नेता और उनका परिवार Ayodhya में बजरंगबली और रामलला के सामने मत्था टेकेंगे। तय कार्यक्रम के मुताबिक सभी सीएम और डिप्टी सीएम सुबह ग्यारह बजे हनुमानगढ़ी दर्शन करने जाएंगे और द्वितीय बेला में दो बजे के करीब रामलला की पूजा करेंगे। तो ऐसे में एक बार फिर आज आपको बता दें कि BJP के तमाम नेता और ग्यारह मुख्यमंत्री आज Ayodhya पहुंचने जा रहे हैं। कल काशी में सभी ने डेरा डाला था। कल काशी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बैठक हुई थी बारह राज्यों के मुख्यमंत्रियों की, लेकिन उसके बाद आज ये ग्यारह राज्यों के मुख्यमंत्री आज Ayodhya पहुंचेंगे।